Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, लास्ट क्लासेस में हमने circular flow के बारे में समझा था टू इकोनॉमी मॉडल में, और आज की क्लासेस में हम इसी circular flow के कॉन्सेप्ट को आगे करेंगे। लेकिन अभी हम टू इकोनॉमी मॉडल में ही हैं। टू इकोनॉमी मॉडल का मतलब ये हो गया कि सिर्फ दो ही सेक्टर इसमें इन्वॉल्व है, एक तो हाउस होल्ड सेक्टर है और एक फर्म है, दो ही सेक्टर भी इसमें इन्वॉल्व है। अब इसमें हम कैपिटल मार्केट के बारे में भी समझेंगे। Saving and investment in the economy, ये क्या होता है सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट, आइए यहां समझते हैं। वही दो सेक्टर है, हाउस होल्ड और एक फर्म। अब देखिएगा, ये बहुत जरूरी है कि फर्मों के पास में सबसे पहले एक इकोनॉमी के बारे में मैंने लास्ट क्लास में डिटेल डिस्कशन करा था कि किसी भी इकोनॉमी के ग्रोथ के लिए रिक्वायरमेंट है कि वहां के लोगों की लाइफ लग्जरियस की तरफ आगे चले, कंफर्टेबल लाइफ हो, गुड्स एंड सर्विसेज के साथ में अपनी लाइफ को स्पेंड करें। अगर आपके पास में गुड्स एंड सर्विसेज की कमी हो जाती है, लाइक आपके पास में घर नहीं है, आपके पास में फूड नहीं है, आपके पास में मेडिकल फैसिलिटीज नहीं है, आपके पास में एजुकेशन की फैसिलिटीज नहीं है, आप इन सब चीजों के बिना, आपके पास में ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटीज नहीं है, तो इन सब के बिना आपकी लाइफ स्ट्रगल में चली जाएगी और इसी को फिर हम बैकवर्ड बोलते हैं। और अगर लग्जरी लाइफ अगर आप जी रहे हो तो इसको हम ग्रोथ कहते हैं। सिंपल सी लैंग्वेज अगर मैं अभी बात करता हूं तो, तो यहां पर हमें पूरी इकोनॉमी को ही ग्रोथ पर लेके जाना है। मतलब जो भी हमारे यहाँ पे लोग रहते हैं, हमारे देश में लोग रहते हैं, सबकी लाइफ लग्जूरियस की तरफ आगे बढ़े। ये इकोनॉमिक ग्रोथ हमारा पर्पस है, जिसको सिर्फ और सिर्फ गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन से ही फुलफिल किया जा सकता है। और गुड्स एंड सर्विसेज को हम प्रोड्यूस एक फर्म में करते हैं, तो फर्म को एक जो है रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है, एक फैक्टर का रिक्वायरमेंट है, जो कि एक हाउस होल्ड से ट्रांसफर होता है। फर्म को चाहिए लैंड जो कि एक हाउस होल्ड से जाएगा, लेबर हाउस होल्ड से, कैपिटल हाउस होल्ड से, एंटरप्रेन्योर हाउस होल्ड से। अगर आप फिजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, अगर आप फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो जो पैसा है फर्मों के पास में, फर्म क्या करती है, फैक्टर पेमेंट करती है इसके बदले में। अगर आपने लैंड लिया है तो फर्म उसके बदले में आपको रेंट देगी। अगर आपने, अगर एज अ फर्म ने अगर हाउस होल्ड से लेबर लिया है तो फिर फर्म उसके बदले में वेजेस पे करेगी। अगर फर्म ने हाउस होल्ड से एंटरप्रेन्योर लिया है तो बदले में प्रॉफिट देगी। तो ये इस तरह की चीजें जो है, फर्म सबसे पहले क्या करती है, हाउस होल्ड को कुछ पेमेंट करती है। तो जरूरी यह है कि ये हाउस होल्ड अपने इन सभी पैसे को एक्सपेंस कर दे, खर्च कर दे। खर्च करने से क्या होगा कि जब सौ रुपए आए और सौ रुपए मैंने खर्चा कर दिया, तो ये सौ रुपए मेरे वापस कहां लौट के चले गए, फर्म के पास वापस मेरे पैसे लौट करके चले गए। तो फर्म दोबारा से अपने उसकी कैपिटल में कोई कमी नहीं आएगी, दोबारा से उतने ही गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन वो कर पाएगा। लेकिन फर्म ने जो पैसा हमें दिया, हमारी एक आदत होती है, हम सबकी एक आदत होती है जिसे हम कहते हैं सेविंग।
अब आपके पिताजी की तनख्वाह बीस हजार रुपए मिली है तो इसका मतलब ये नहीं बीस हजार पूरे खर्च हो जाते होंगे, पंद्रह हजार रुपए खर्च करे, अठारह हजार खर्च करे, एक हजार, दो हजार, जो भी बचत में आया उन्होंने बचत की। तो आप ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं बोल सकते कि भैया जो भी हम इनकम अर्न करते हैं फर्म के थ्रू, लाइक हमें रेंट मिल रहा हो, चाहे हमें इंटरेस्ट मिल रहा हो, चाहे हमें प्रॉफिट मिल रहा हो, चाहे हमें वेजेस मिल रहा हो, ये जो भी इनकम हम एक फर्म के थ्रू अर्न करते हैं, ये सारे के सारे इनकम गुड्स एंड सर्विसेज पे ट्रांसफर नहीं होती, खर्चे नहीं होती है, इससे सारे इनकम वापस फर्म तक पहुंच जाए। तो circular flow में जब भी फर्म हमारे पास में कैश का फ्लो करती है तो उसमें से कुछ पैसा निकाल करके हम मतलब सेविंग में डाल लेते हैं, बाकी रेस्ट ऑफ पैसा जो हमारी नेसेसिटीज है उसके अकॉर्डिंग हम उसको गुड्स एंड सर्विसेज पे एक्सपेंस कर करके फर्म तक पहुंचा देते हैं। अब सवाल बच्चे यहां पर यही है कि जब वो पैसा निकल जाता है तो क्या फर्म की स्ट्रेंथ कम हो जाती है गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करने की? और स्ट्रेंथ कम हो जाएगी तो गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कम हो जाएगा, तो हम ग्रोथ की जगह हम बैकवर्ड चले जाएंगे ऐसे तो। तो आपके मन में एक सवाल होगा, यार ये सेविंग तो बड़ा यार खतरनाक चीज है इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, बड़ी डेंजरस चीज है ये तो। नहीं बच्चे, सेविंग खतरनाक चीज नहीं है। क्यों नहीं है उसको हम इससे समझेंगे। इसलिए इस टॉपिक का नाम क्या हमारा टू सेक्टर मॉडल में ही काम कर रहे हैं, फर्म और household. Of the circular flow income with the investment and saving, इसके ऊपर बात कर रहे हैं हम, इन्वेस्टमेंट एंड सेविंग। बच्चे आपकी जो सेविंग होती है, जाहिर सी बात है वो जमाना गया कि आप अब उसको मट्टी गाड़, मट्टी खोद करके उसमें गाड़ के पैसा रख देंगे। आपकी सेविंग कहीं ना कहीं एज इन्वेस्ट ही होती है। आप कहेंगे नहीं सर हम तो कहीं इन्वेस्ट नहीं करते, हम तो अपना बैंक में एफडी करते हैं। बेटा वो भी इन्वेस्टमेंट ही है, उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको मिल रहा है। क्लियर है? आप पैसा कहीं पर आप रख रहे हैं और उससे ज्यादा आप ले रहे हैं तो आपने इन्वेस्ट करा है उसको। तो हमारी सेविंग, आपके फादर के जो भी सेविंग है, जरा सोच के देखिए क्या वो कहीं इन्वेस्टेड है? बिल्कुल इन्वेस्टेड है। इवन अगर वो बैंक में भी है, चाहे सेविंग अकाउंट में भी है, तो वो इन्वेस्टेड है, उसमें उनको इंटरेस्ट मिलता है। तो जो हमारी सेविंग है वो क्या बन जाती है? एज अ इन्वेस्टमेंट बन जाती है। हाउस होल्ड से सेविंग निकलना चालू होती है। और ये सेविंग क्या होती है? ये, ये सेविंग जो है कैपिटल मार्केट। कैपिटल मार्केट किसे कहते हैं? जहां पर भी आपके पैसे को रख करके उसके बदले में आपको उसे एक्स्ट्रा लौटाया जाता है, वो सारे के सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हम कैपिटल मार्केट कहते हैं। जितने भी बैंक हैं सब ये काम करते हैं। आपका पैसा जो भी आप उस पर डिपॉजिट करोगे उससे ज्यादा आपको रिटर्न मिलता है, ये आपका कैपिटल मार्केट है। शेयर मार्केट के अंदर अगर आप डिबेंचर बॉन्ड्स में जाते हैं, ये भी क्या है? कैपिटल मार्केट है। या फिर आप शेयर ही लेते हैं, लॉस होने की पॉसिबिलिटीज है, बट वो भी कैपिटल मार्केट है। तो जहां पर पैसों के बाजार, तो यहां पर इसको हम क्या बोलते हैं? Capital market. तो कैपिटल मार्केट में आप कहीं पर भी अपने सेविंग को आप शेयर मार्केट में ट्रांसफर कर सकते हैं, अपनी सेविंग को आप जो है बैंकिंग में ट्रांसफर कर सकते हैं, अपनी सेविंग को आप डिबेंचर में ट्रांसफर कर सकते हैं, अपनी सेविंग को आप म्यूचुअल फंड में आप ट्रांसफर कर सकते हैं, जो शेयर मार्केट का ही पार्ट है।
तो अपने सेविंग में जब भी आप डालेंगे तो कहीं ना कहीं वो कैपिटल मार्केट में जाएगा। अब ये जो बैंकों के पास में पैसा है, आप सोच के देखिए, जो बैंक आपको आपसे लाख रुपए लेती है और आपको उस पैसे की सेफ्टी भी रखती है, गार्ड सिक्योरिटी सब रखती है और उल्टा लौटा के भी ज्यादा देती है, तो आपके पैसे की रखवाली करने के लिए बदले में उसको और चार्ज करना चाहिए था, बट वो चार्ज नहीं कर रही है, उल्टा आपको लौटा ही दे रही है और एक्स्ट्रा। तो ऐसा कैसे पॉसिबल है? क्योंकि बैंक आपके पैसे को क्या करती है, आगे फर्दर वो लोन जो है दे देती है। आप खुद सोचिए, किसी बैंक में अगर आप अपनी एफडी करवाते हैं तो आपको बैंक कितना देती है, सात परसेंट। अगर आप उस बैंक में जाकर के लोन लेने जाते हैं तो बैंक आपसे लेगी कितना, बारह परसेंट। तो सोच के देखिए कि अगर बैंक एक लाख रुपए का ही वॉल्यूम है तो आपके पास में छह हजार रुपए का फर्क आ गया। तो इस तरीके एक सिर्फ एक लाख पे छह हजार रुपए का फर्क आ गया। इसी तरीके से बैंक में करोड़ों करोड़ों का काम होता है कि वो जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पब्लिक को देती है उससे ज्यादा वो आगे पास करके अर्न करते हैं, जो बीच का गैप है वो उसकी इनकम होती है, वो बैंक की इनकम है। अब वो आगे देती किसको है, पब्लिक तो सारा का सारा पैसा नहीं उठाती है एज अ लोन, वो तो कुछ कुछ बहुत ही एक सिग्निफिकेंट, बहुत एक मामूली हिस्सा ही पब्लिक जो है अपने पर्सनल लोन में लेती है, बाकी सारा का सारा जो मोटा पैसा बैंक का कहाँ जाता है, वो उठाते हैं वो फर्म के लिए। और जो पर्सनल लोन लेता है पब्लिक, वो घर में रखने के लिए थोड़ी लेता है, उसको बाइक लेनी है, गाड़ी लेनी है, कार लेनी है, घर बनाना है, वो भी तो एक इन्वेस्टमेंट है, उस, उससे भी तो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहा है। और वो पैसा जो कि फर्म उठाती है, फर्म क्या करती है, जाती है वापस बैंक के पास में, कैपिटल मार्केट में, चाहे शेयर मार्केट में जाए चाहे बैंक के पास जाए, और बोलती है मुझे पैसा दे दो, मैं बदले में आपको इंटरेस्ट पे करूंगा। तो वो पैसा वहां से फर्म वापस पिक कर लेती है, समझ रहे हैं? तो सौ रुपए में से अस्सी रुपए तो हाउस होल्ड ने डायरेक्ट पहुंचा दिया, बीस रुपए कैपिटल मार्केट में पहुंचा था, फर्म कैपिटल मार्केट में गई और बीस रुपए कैपिटल मार्केट से उठा करके ले आई। तो इस तरीके से ये जो बीच में विड्रॉ होता है वापस फर्म तक पहुंच जाता है। तो यहां पर यही बात है कि सबसे पहले क्या होता है, हाउस होल्ड सबसे पहले प्रोड्यूसिंग सेक्टर क्या करता है, प्रोड्यूसिंग सेक्टर जो है वो वेजेस पे करता है, रेंट पे करता है, इंटरेस्ट पे करता है, प्रॉफिट पे करता है, सारा पैसा जो है ये, ये पे कर करके हाउस होल्ड सेक्टर को देता है। हाउस होल्ड सेक्टर अपने इस पैसे में से कुछ हिस्सा जो है वो कैपिटल मार्केट में डाल देता है सेविंग के फॉर्म में, और उसके बाद जो है वो बाकी पैसा खर्च करके फर्म तक पहुंचा देता है। जो पैसा कैपिटल मार्केट में डाला है, कैपिटल मार्केट से पैसा वापस एज अ इन्वेस्टमेंट या फिर लोन आपका जो है प्रोड्यूसिंग सेक्टर के पास आपका पहुंच जाता है। तो यही इन्वेस्टमेंट एंड सेविंग स्ट्रक्चर है in two sector economy model. Clear है बच्चे? मानसी कुमारी, बच्चे इन्फ्लेशन तब होता है, इन्फ्लेशन का मतलब होता है जहां पर डिमांड कम, जहां पर सप्लाई ज्यादा होती है डिमांड है कंपेटिव, सॉरी जहां पर डिमांड ज्यादा होती है सप्लाई कंपेटिवली।
फॉर एग्जाम्पल, और इन्फ्लेशन का मतलब होता है कि कॉन्टिन्यूसली किसी कमोडिटी की जब प्राइस राइज हो रही होती है तो उसे इन्फ्लेशन कहते हैं। और ये तब पॉसिबल हो पाता है कि लगातार कीमत बढ़ रही हो, तब होता है जबकि डिमांड सप्लाई कंपेरेटिवली ज्यादा है। एग्जाम्पल, कोविड के टाइम पे सैनिटाइजर की डिमांड एकदम से ज्यादा हो गई थी, सप्लाई उसकी शॉर्टेज हो गई थी, तो उसकी कीमतें बढ़ गई थी ना। क्लियर है? तो प्रोड्यूसिंग सेक्टर क्या करती है कि वो कैश फ्लो जब करती है, एक फर्म आप कहीं पे काम करेंगे तो कि जाते ही आपको पैसा दे देगा। आप पहले एक महीना काम करेंगे, गुड्स एंड सर्विसेज में आप अपना योगदान देंगे, सर्विस प्रोड्यूस करेंगे, गुड्स प्रोड्यूस करेंगे, तब पैसा देगी ना। तो जो पैसा, जो मनी आपको मिलता है उससे पहले गुड्स एंड सर्विसेज मार्केट में अवेलेबल होता है। तो जब मार्केट में पहुँचते हैं तो वो चीजें कहीं ना कहीं क्रिएट हो चुकी होती हैं, तो जिससे कि उसकी शॉर्टेज नहीं होती और इन्फ्लेशन के चांसेस नहीं रहते हैं। हाँ, अगर गवर्नमेंट क्या करे, उस एक्स्ट्रा मनी को अब वो इशू कर दे, वो सब्सिडी के फॉर्म में पैसा दे दे या फिर पेंशन के फॉर्म में पैसा दे दे, इस तरीके से पैसा छाप छाप के बांटते रहे सरकार, तो उस सिचुएशन में लोगों के पास में गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन तो हो नहीं रहा है, कैश फ्लो लोगों के पास में ज्यादा है, वो कैश फ्लो डिमांड जनरेट करेगी और एक्सेस डिमांड जो है सप्लाई की शॉर्टेज तो रहेगी रहेगी। क्लियर है? और एक्सेस डिमांड क्या करेगी, वो एक इन्फ्लेशन के स्टेज पर आपको ले जाएगी। तो ये मत सोचिएगा कि गवर्नमेंट अगर आपको एक रुपया दे रही है तो आपकी हेल्प हो गई, आगे से वही चीज जो आपका एक रुपए का आ रहा था, अब वो मान लीजिए आप पे एक रुपया है और एक रुपए में आप दो रुपए किलो कोई सामान है, सिंपल सी बात है, और एक रुपया तो आप आधे किलो लेने की क्षमता आज आपके पास में है, ठीक है। अब आगे गवर्नमेंट ने आपको एक रुपए की हेल्प कर दी कि बंदा गरीब है, ये इसको दे देते हैं पैसा, अब आप पे दो रुपए आ गया, वही जो चीज दो रुपए की थी वो चीज चार रुपए की हो गई, तो दो रुपए में भी आप इस समय आधे किलो ही ले पाएँगे। तो गवर्नमेंट का सब्सिडी दे देने से कोई खास इंपैक्ट नहीं पड़ता है, क्योंकि आगे चल करके वो इन्फ्लेशन में ट्रांसफर हो जाता है और वो बेनिफिट आपका चला जाता है। अगर आपको इन्फ्लेशन में ट्रांसफर हो गया और आपको सब्सिडी भी नहीं मिली तो भैया आप तो एक रुपए आपके पास के रह गया और चार रुपए की चीज पहुँच गई। तो ऐसे लोग जिनका सब्सिडी नहीं पहुँच पाती है बट इन्फ्लेशन आ गया, वो तो सबसे ज्यादा इस चीज में दबते हैं। तो ये पॉलिसी कहीं ना कहीं आ, इतनी ज्यादा ठीक नहीं है। हाँ, कुछ लेवल तक ठीक है, लाइक पॉवर्टी के लिए एक मेडिकल फैसिलिटीज का होना, उनके लिए एजुकेशन का होना, गरीब लोगों के पास में दो चीजों की व्यवस्था होनी चाहिए। एक तो अस्पताल की, किसी का परिवार का कोई बीमार है, कोई तड़प रहा है, कोई इस स्थिति में है और वो परिवार के ऊपर क्या बीतती है, जिसको बीमारियों से ज्यादा बीतती है परिवार वालों के ऊपर, इसलिए ऐसी स्थिति में हर हाल में सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एजुकेशन देना सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और इसके अलावा बस सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है रोड देना, जो है आ, सेफ्टी देना, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट की है। गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये नहीं है कि बसों में तुम्हारी टिकटें फ्री करेंगे, गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये नहीं है तुम्हारे स्कूल में दो दो हजार रुपए तुम्हें हम देंगे। ये सारी चीजें जो है एक इलेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक पॉलिटिकल स्टंट होता है जो कि इकोनॉमी को हार्म करता ही करता है।
क्लियर है बच्चे? Whatever is the saved by the, अब ये कह रहा है आगे, whatever is the saved by the household sector, जो भी एक परिवार, जो भी आपके घर में फैमिली में जो भी कुछ बचत होती है, sector flows to the firm in the form of the investment through, investment के थ्रू फर्म तक पहुंच जाता है। The medium of the financial institutions like capital market कहते हैं इसको, बैंक्स, फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन एटसेट्रा। अब three sector model of the circular flow, अभी तक तो दो सेक्टर में हम लोग थे, अब एक सेक्टर और एक्स्ट्रा आ गया है। अब यहां पर सरकार की एंट्री हो गई है। सरकार बोलेगा भैया तुम हाउस होल्ड और फर्म, हाउस होल्ड और फर्म आपस में खेल रहे हो, भैया हम भी हम भी खेलेंगे इसके बीच में आकर के, तो एक सेक्टर और इन्वॉल्व हो गया गवर्नमेंट सेक्टर, इसलिए यहां पर तीन सेक्टर हो गए, थ्री सेक्टर इकोनॉमी मॉडल अब मैं आपको समझाने जा रहा हूं। और एक्चुअल में गवर्नमेंट का रोल होता है, तो धीरे धीरे हम कॉन्सेप्ट को बढ़ाएंगे तो ज्यादा बेटर समझ में आएगा। स्ट्रक्चर से समझते हैं तो ज्यादा बढ़िया है। ये आपके सामने स्ट्रक्चर है। शुरुआत क्या होती है सबसे पहले देखिएगा, शुरुआत सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो चलिए मैं कैश फ्लो की बात कर रहा हूं, मैं मनी फ्लो की बात कर रहा हूं, मैं नॉमिनल फ्लो की बात कर रहा हूं, मैं यहां पर रियल फ्लो की बात नहीं कर रहा हूं। क्लियर है बच्चे? ठीक है। तो मनी फ्लो में सबसे पहले भैया जी ये प्रोड्यूसिंग सेक्टर पैसा आएगा यहां से, देखिएगा क्या होगा, ये बात तो जानते हैं। प्रोड्यूसिंग सेक्टर सबसे पहले पेमेंट करेगा वेजेस का, इंटरेस्ट का, रेंट का एंड प्रॉफिट का, और ये पेमेंट जो है हाउस होल्ड के पास जाएगा। तो जो भी फर्म होते हैं, किसी के घर में अगर पैसा आ रहा है तो किसी न किसी फर्म से ही आ रहा है, या तो आपने उसको लैंड दे रखा है तो रेंट आ रहा है, कैपिटल दे रखा है तो इंटरेस्ट आ रहा है, लेबर दे रखा है तो वेजेस आ रहा है, एंटरप्रेन्योर दे रखा है तो प्रॉफिट आ रहा है, तो फर्म से ही पैसा आपको मिलता है। तो इस तरीके से फर्म से, प्रोड्यूसिंग सेक्टर से एक पैसा आया और हाउस होल्ड सेक्टर पे पैसा ट्रांसफर हुआ। अब हाउस होल्ड सेक्टर ने क्या करा इस पैसे को, हाउस होल्ड सेक्टर ने इस पैसे को एक्सपेंस कर दिया, कंजम्पशन ऑफ एक्सपेंडिचर हो गया, और वो पैसा जितना भी करा वो सारा का सारा पैसा जो है वो प्रोड्यूसिंग सेक्टर के पास में पहुंच गया। क्लियर है बच्चे? लेकिन सारा पैसा नहीं पहुंचा, उसमें से कुछ पैसा रख लिया। क्यों, जरा इस बात को समझिए। हाउस होल्ड है, मान लीजिए इसके पास में सौ रुपए है, तो सौ रुपए में से जो एक्सपेंडिचर होगा मान लीजिए अस्सी रुपए हुआ, ठीक है, एक्सपेंडिचर जो कि किसके पास चला गया, फर्म के पास ही आ गया अस्सी रुपए। और ये पैसा सौ रुपए दिया किसने था, फर्म ने दिया था, ठीक है। फर्म के यहां से कितना पैसा निकला, सौ रुपए निकला। देखते हैं वापस फर्म पे कैसे पहुंचता है। सौ रुपए हाउस होल्ड पे आया, हाउस होल्ड ने उसमें अस्सी रुपए खर्च करा, तो इसमें से फर्म के पास में कितने रुपए आ चुके हैं, अस्सी रुपए आ चुके हैं सर। अब बचे कितने हमारे पास में, हाउस बीस रुपए। बीस रुपए में से आप क्या कर पाए, आप मान के चलिए पंद्रह रुपए आपने जो है वो सेविंग कर ली।
और ये पैसा गया कैपिटल मार्केट में, ये पैसा गया कैपिटल मार्केट में, और कैपिटल मार्केट में क्या करा, फर्म ने वापस इस पैसे को उठा लिया, फर्म ने उठा लिया और फर्म के पास से पंद्रह रुपए और जा चुके। तो बाकी पांच रुपए कहाँ है? तो सरकार को आपने टैक्स भरा है, तो इसलिए गवर्नमेंट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट आ गया ना, सरकार को टैक्स भी तो देते हैं हम लोग। अब ये पैसा आ गया गवर्नमेंट के पास गया भैया। अब गवर्नमेंट भी दो तरीके से पैसे खर्च करती है, ध्यान रखिएगा, सरकार भी पैसे को दो तरीके से खर्च करती है। जो गवर्नमेंट है वो पैसे को दो तरीके से खर्च करती है, ये भी कंजम्पशन करती है हाउस होल्ड की तरह, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करती है, और ये भी जो है आ, सेविंग करती है, लाइक इन्वेस्टमेंट करती है। सेविंग कुछ नहीं होता, इन्वेस्टमेंट होता है सरकार भी। अब सवाल है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर क्या होता है? सरकार के वो खर्चे जो पब्लिक के लिए मुफ्त में उपलब्ध हैं, जैसे कि आपके आपके सोसाइटी में या आपके गली मोहल्ले में पार्क, सरकारी अस्पताल में मिलने वाली दवाइयां, सरकारी स्कूल में टीचर की सर्विसेज, ये सब कुछ आप मुफ्त में लेते हैं सरकार से, बदले में आपको कुछ नहीं देना होता है। ये सारी चीजें गवर्नमेंट कंजम्पशन कहलाती हैं, सरकार की कंजम्पशन कहलाती है। और, और वो सभी चीजें जो कि गवर्नमेंट, वो सभी चीजें, हाँ अभी मैं सबको बता दूंगा, बिल्कुल नई शीट पे करके दिखा दूंगा आपको, ठीक है। और आ, मैं भी आपको बताता हूँ कि गवर्नमेंट जो है कुछ चीजें आप जो फ्री में अवेलेबल होता है वो गवर्नमेंट का कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होता है, बट गवर्नमेंट कुछ खर्चे कर देती है वहां पर जहां से उनको अर्निंग हो, लाइक उस उन्होंने हाईवे बनवा दिया तो टोल टैक्स से उसकी इनकम हो रही है, क्लियर है। इस तरीके से कहीं ना कहीं से वो अर्निंग के लिए कुछ ना कुछ वो जो है इन्वेस्टमेंट कर देती है, लाइक एनडीपीएल के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो वहां से उसकी इनकम होती है। और कुछ कंपनीज हैं सरकार की, सरकारी कंपनी है, वहां से सरकार पैसा कमाती है, तो ये इन्वेस्टमेंट हो गया। तो सरकार के भी दो खर्चे होते हैं, हाउस होल्ड के भी दो तरीके के पैसे जाते हैं, एक तो वो कंजम्पशन कर लेती है, दूसरा वो इन्वेस्ट कर लेती है। सरकार भी कंजम्पशन कर लेती है और इन्वेस्ट कर लेती है। तो वही मैं बात आपसे कह रहा हूं कि पांच रुपए में से सरकार ने अगर मान लीजिए कि तीन रुपए क्या कर लिया, कंजम्पशन कर लिया, और इसमें से बाकी दो रुपए इन्वेस्ट कर दिया, अब जो कंजम्पशन करा, कंजम्पशन के लिए चाहे सरकार को रोड बनाना पड़े, रोड़ी लाना पड़े, बदरपुर लाना पड़े, जो भी कुछ लाना पड़े, फर्म से तो उठा के लाएगी। तो कंजम्पशन करने में पैसा ये कहाँ चला गया वापस? ये पैसा वापस फर्म पे लौट के आ गया। तो तीन रुपए लो जी और आ गया कंजम्पशन करने से। अब इन्वेस्टमेंट जो सरकार ने करा है, ये इन्वेस्टमेंट सरकार का कैपिटल मार्केट में पहुंचेगा हाउस होल्ड की तरह, और कैपिटल मार्केट से फर्म उठा लेगी। तो भैया ये पैसा दो रुपए वापस फर्म पे पहुंच गया। तो लो जी आपका हिसाब दे दिया मैंने सौ रुपए का कि जो फर्म से सौ रुपए निकला था फर्म पे वो सौ रुपए कैसे पहुंचा। इस स्ट्रक्चर को अगर आप समझते हैं तो कुछ आप ऐसे समझिए, देखिएगा इस स्ट्रक्चर को देख लीजिए, उसी तरीके से समझाता हूं। गवर्नमेंट सेक्टर बीच में ले आते हैं, कैपिटल मार्केट, हाउस होल्ड, ठीक है बच्चे, फर्म, गवर्नमेंट, कैपिटल मार्केट, ठीक है बच्चे। अब यहां सबसे पहले क्या होगा कि भैया एक परिवार कुछ ना कुछ कार्य करेगा, मतलब कि या तो कहीं फर्म में जाकर के मजदूरी करेगा तो उसको वहां से वेजेस मिलेगा, या तो किसी को अपनी भूमि किराए पे दे देगा उसको किराया मिलेगा, या तो किसी पे अपना व्यवसाय करने का रिस्क लेगा, एंटरप्राइजेस देगा तो वहां से उसको लाभ मिलेगा। तो इस तरीके से जो है हाउस होल्ड सबसे पहले यहां पर रिसीव करना चालू करता है फर्म के थ्रू। तो फर्म से चीजें निकलती हैं, निकलती हैं और हाउस होल्ड पे चीजें जाती हैं। फर्म से निकली, हाउस होल्ड पे पहुंची, फर्म से निकली है। क्या क्या फर्म से निकली है? फर्म से निकली है, एक तो फर्म ने पे करा रेंट, एक फर्म ने पे करा वेजेस, एक फर्म ने पे करा प्रॉफिट, एक फर्म ने रेंट, कैपिटल, इंटरेस्ट, ये चार चीजें फर्म करी और हाउस होल्ड पे चला गया। अब हाउस होल्ड ने क्या करा, इसको कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में ट्रांसफर करा हाउस होल्ड ने, और ये चीजें हाउस होल्ड फर्म तक उसने इसको ट्रांसफर करा कुछ ऐसे। और हाउस होल्ड ने क्या करा, इसको कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करा कुछ पैसे।
कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर दिया हाउस होल्ड ने। आगे आप देखेंगे यहाँ पर कि ये बात समझ में आपको आ गई है, कोई डाउट किसी को? ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, हाउस होल्ड ने यहाँ पर अपने पास में फर्म तक पैसा पहुंचाया, बट सारे पैसे नहीं पहुंचाए, कुछ पैसा हाउस होल्ड का कहां चला गया, कुछ पैसा हाउस होल्ड का कहां गया, कैपिटल मार्केट के पास में। कुछ पैसा हाउस होल्ड का कैपिटल मार्केट में पहुंचा और कैपिटल मार्केट से ये पैसा वापस कहां ट्रांसफर हुआ, ये कैपिटल मार्केट से पैसा वापस फर्म तक पहुंच गया। क्लियर है बच्चे? और हाउस होल्ड से कुछ पैसा कहां गया था, हाउस होल्ड से पैसा जो आया वो तीन जगह पे गया है। क्लियर है बच्चे? एक तो फर्म पे लौटा, एक हाउस होल्ड पे गया, और हाउस होल्ड से पैसा एक गवर्नमेंट सेक्टर के पास में भी गया। और गवर्नमेंट सेक्टर ने को एज अ किस फॉर्म में गया, एज अ टैक्स की फॉर्म में गया। क्लियर है? गवर्नमेंट ने क्या करा उस पैसे को, या तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करा, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करके वापस वही एक्सपेंडिचर आके यहां आ गया, या फिर उसको उन्होंने क्या करा, गवर्नमेंट ने इसको इन्वेस्ट कर दिया। क्लियर है बच्चे? तो गवर्नमेंट ने क्या करा, इस पैसे को कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करा या फिर या फिर उसने इन्वेस्ट कर दिया। क्लियर है बच्चे? ये बात समझ में आई आपको? तो हाउस होल्ड में जो पैसा आया, सबसे पहले हाउस होल्ड ने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करके डायरेक्ट फॉर्म में पहुंचाया, उसके बाद हाउस होल्ड ने टैक्स पे करा तो गवर्नमेंट ने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करके पहुंचा दिया और इन्वेस्टमेंट करके जो है कैपिटल मार्केट में पहुंचा दिया। और कैपिटल मार्केट ने क्या करा, कैपिटल मार्केट ने इसी टैक्स वाले पैसे को वापस फर्म को दे दिया। देख रहे हैं? क्लियर है बच्चे? और फर्म भी टैक्स पे करती है, तो फर्म टैक्स पे कर, फर्म भी टैक्स पे करती है बच्चे, ऐसी बात नहीं फर्म पे नहीं करती, तो फर्म भी टैक्स पे करती है।
गवर्नमेंट को। तो गवर्नमेंट क्या करती है, वही पैसा दो तरीके से, या तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के थ्रू वापस लौटाती है, या फिर इन्वेस्टमेंट करके कैपिटल मार्केट में, और कैपिटल मार्केट से पैसा वापस फिर फर्म तक पहुँच जाता है। क्लियर है बच्चे? तो ये पूरा circular flow ये चलता रहता है। बात समझ रहे हैं ना आप? होता है कि पाइप पे तीन चार चीजें चल रही हैं। क्लियर है? बात समझ रहे हैं आप? Circular flow का मतलब क्या है? तो जैसे आप देखें अब आप क्या सिस्टम पूरा क्या, आप समझ में आपको अच्छे से आएगा। देखिए प्रोड्यूसिंग सेक्टर, तो प्रोड्यूसिंग सेक्टर में क्या है हमारे पास में, प्रोड्यूसिंग सेक्टर में हमारे पास में फैक्टर पेमेंट है, wages, interest, rent and profit household के पास गया, और हाउस होल्ड ने, और हाउस होल्ड ने उसको क्या करा, हाउस होल्ड ने उस पैसे को कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करते हुए करते हुए करते हुए एक प्रोड्यूसर फर्म तक पहुंचाया। दूसरी बात है, हाउस होल्ड से पैसा कहां गया, टैक्स के फॉर्म में भी गया गवर्नमेंट के पास में। दूसरी बात है, हाउस होल्ड से पैसा, ये पैसा कहां गया, सेविंग के फॉर्म में गया। अब यही पैसा जब गवर्नमेंट के पास में गया टैक्स के फॉर्म में, तो गवर्नमेंट ने क्या करा, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करा और प्रोड्यूसिंग सेक्टर तक पहुंचा दिया। क्लियर है? और गवर्नमेंट ने सेविंग कर करके कैपिटल मार्केट तक पहुंचा दिया और कैपिटल मार्केट से इस पैसे को वापस प्रोड्यूसिंग सेक्टर ने उठा लिया, तो सारा पैसा निकल चुका है। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पर हम प्रोड्यूसिंग सेक्टर भी टैक्स देती है, तो टैक्स देके गवर्नमेंट तक पैसा पहुंचाया, और गवर्नमेंट तक जब पैसा पहुंचाया तो गवर्नमेंट ने क्या करा कि उस पैसे को वही सेविंग में डाला, और सेविंग में डाल करके वापस वो पैसा कैपिटल मार्केट से उठा लिया गया है और उधार कर करके यहाँ तक पहुंचाया गया है, उधार लेकर के आपका पैसा वापस चला गया। तो ये बात समझ में आपको आई, क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? तो इस उम्मीद करता हूं circular flow आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। आइए थोड़ा थ्योरी पढ़ लेते हैं। It is a complete model of a circular flow of a income. Income का जो फ्लो कैसे होता है वो बता रहे हैं। कंप्लीट इसलिए करेंगे कि भाई गवर्नमेंट को तो हमने दो सेक्टर इकोनॉमी मॉडल में साइड कर रखा था, बट जबकि गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट रहता है, कौन सी ऐसी इकोनॉमी इसमें गवर्नमेंट नहीं है। It studies the circular flow in an open economy. An open economy compares the four sector. अच्छा, फोर सेक्टर वाले हम आ रहे हैं, वो थ्री सेक्टर वाले की थ्योरी नहीं पढ़ी थी ना हमने भी, पहले थ्योरी पढ़ लेते हैं। This model is a more close the real life, क्योंकि रियल लाइफ में ज्यादा क्लोज है, क्यों? क्योंकि रियल लाइफ में गवर्नमेंट होता है। In this model, economic activities of the government have also been the accumulated, uh, Accounted for. However, we continue to assume that the economy is a closed economy. It means the circular flow of the income is not influenced by the foreign sector at all. Income flows from the producing and the household sector to the government sector in the form of the taxes. The income received by the government sector in the form of the taxes flows to the producing sector. जो भी भैया गवर्नमेंट ने टैक्स से लिया, ये वापस प्रोड्यूसिंग सेक्टर में जाता है। क्या जाता है? Government expenditure on a goods and services, and government also gives the subsidies to the producing sector and the transfer payment to the household. Hello, ठीक है। देखो बच्चे, सब्सिडी क्या होता है, सब्सिडी एंड ट्रांसफर पेमेंट को समझिए। आप, आप कस्टमर है और आपको 500 किताब है और आप कैपेबल नहीं है इसको लेने के लिए, तो गवर्नमेंट क्या करेगी कि इस फर्म को बोलेगी जो बुक पब्लिश करती है, पब्लिशर को बोलेगी कि मैं 100 रुपए आपको पे करता हूं, आपकी जो 500 रुपए कीमत है इसको आपको 400 रुपए में आप चार्ज कर लो कस्टमर से। तो बेसिकली फर्म को तो अपने 500 पूरे मिल ही रहे, ना ज्यादा मिल रहा नहीं कम मिल रहा है, पर कस्टमर 400 दे रहा है और सरकार 100 रुपए दे रही है। तो सरकार ने 100 रुपए कस्टमर की बचत हुई है यहाँ पर, फर्म की नहीं हुई है। कस्टमर को 500 की चीज 400 मिल रही है, तो वो सरकार ने सब्सिडी दी है कस्टमर को। इसी तरीके से सरकार सब्सिडी एक फर्म को भी देती है। मान लीजिए कि फर्म के लिए रॉ मटेरियल काफी एक्सपेंसिव पड़ रहा है, फर्म वो नहीं खरीद पा रही है, या फिर फर्म अगर खरीद भी लेती है तो आगे उसका कॉस्ट में प्राइस ऐड होगा तो प्रोडक्ट काफी एक्सपेंसिव होगा। पर गवर्नमेंट कुछ नेसेसिटीज वाली जो गुड्स हैं, प्रोडक्ट्स हैं, उसको नहीं चाहती वो एक्सपेंसिव हो। लाइक फर्टिलाइजर नहीं चाहती सरकार महंगा हो जिससे किसान उसका इस्तेमाल करना बंद कर दे। नहीं, सरकार चाहती है किसान फर्टिलाइजर सस्ते सस्ता हो सके, हर किसान उसका यूज करे और प्रोडक्शन हमारे देश में ज्यादा हो। तो अब फर्टिलाइजर की जो है प्राइस कम इसलिए पॉसिबल हो सकती है जब तक मैं फर्मों की कॉस्ट को रिड्यूस ना कर दूं। फर्मों की कॉस्ट को रिड्यूस तब पॉसिबल है जब फर्मों के बिहाफ पर कुछ पेमेंट हम कर दें उसकी कॉस्ट की। तो इसी प्रकार से गवर्नमेंट भी क्या करती है, फर्म को भी एक सब्सिडी देती है। एक होता है ट्रांसफर पेमेंट, सरकार ने सीधा पैसा ही दे दिया उठा करके। जैसे स्कूल में जाते हैं आप और स्कूल में आपको पैसा मिल गया 2000 रुपए, 1000 रुपए, या फिर कुछ भी पेंशन मिल गया आपको, ओल्ड एज पेंशन आपको मिल गया, इससे क्या कहते हैं, सीधा पैसा दे देना है, लो यार पैसे, हम ट्रांसफर पेमेंट कहते हैं। गैस सिलेंडर पहले आपका 400, 450, 500 का पड़ रहा था, क्योंकि बाकी पेमेंट सरकार करती थी आपके ब्याह पे उनको, तो वो सब्सिडी था। अब आपको पूरा ही पड़ रहा है, बट पैसे आपके अकाउंट में आ जाते हैं जो भी आते हैं, तो उसको हम बोलते हैं ट्रांसफर, उसको हम बोलते हैं ट्रांसफर पेमेंट। दोनों में डिफरेंसेस है। तो अगर फर्म ने सरकार को टैक्स दिया तो क्या सब्सिडी के फॉर्म में वापस नहीं लिया? क्लियर है? सरकार ने क्या ट्रांसफर पेमेंट कर करके हाउस होल्ड को वापस नहीं लौटा दिया? अगर हाउस होल्ड ने अगर सरकार को टैक्स दे दिया, सरकार को दिया, सरकार ने ट्रांसफर पेमेंट करके हाउस होल्ड को दिया।
फर्म ने टैक्स दिया, सब्सिडी के तौर पे फर्म ने वापस लिया, बाकी जो सरकार का पैसा बचा वो इन्वेस्टमेंट कर दिया कैपिटल मार्केट में, कैपिटल मार्केट से फर्म उठा के ले गई। क्लियर है बच्चे? तो इस तरीके से पैसा जो है फ्लो होता है। Government also takes loan from the capital market, सरकार भी लोन लेती है इन्वेस्टमेंट के लिए, to meet their current expenditure, make investment और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट। तो सरकार चाहे बिजनेस करे चाहे कोई प्राइवेट सेक्टर बिजनेस करे, फर्म तो फर्म ही है ना, पैसा तो फर्म को ही जा रहा है। तो बच्चे इस स्ट्रक्चर में, uh, if the government spend its entire income on the received in the form of the taxes from the producing and the government spends its entire income household sector, then the same with flow back to these very sector is from the subsidies. Clear है बच्चे? तो समझ में आ गया आपको? तो इसमें कुछ नहीं करना आपने, आपको बस पेपर में क्वेश्चन आ जाएगा, आपको ये चार्ट बनाना है बस, और इसी में आपको लिखवा यही लिखना है क्या, हाउस होल्ड सेक्टर से, इसमें ही लिखना है आपको कि प्रोड्यूसिंग सेक्टर से ये पैसा गया, प्रोड्यूसिंग सेक्टर ने एक्सपेंड करके हाउस होल्ड सेक्टर ने पैसा फर्म पे पहुंचाया, बाकी जो रेस्ट ऑफ मनी है हाउस होल्ड सेक्टर का वो उसने सेविंग कर ली और टैक्स पे कर दिया। सेविंग का पैसा कैपिटल मार्केट में गया, कैपिटल मार्केट का पैसा वापस प्रोड्यूसिंग सेक्टर में चला गया, और जो टैक्स पे कर रहा वो गवर्नमेंट पे गया, गवर्नमेंट ने उसको कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करके वापस फर्म तक पहुंचाया, या फिर इन्वेस्टमेंट करके कैपिटल मार्केट में, कैपिटल मार्केट से वापस पैसा प्रोड्यूसिंग सेक्टर ने ले लिया। तो आप गवर्नमेंट सेक्टर क्लियर है? तो यही बातों को लिखते लिखते ही आपका इतना हो जाएगा कि आपको लगेगा यार बहुत लिख दिया। तो आंसर लिखने का तरीका सीखिए, याद करना छोड़िए, वो तो मैंने लिख दिया है, आपको आंसर खुद लिखना है। क्लियर है बच्चे, समझ पाए? अभी भी वॉइस नहीं आ रही क्या? अब तो आ रही है। क्लियर है बच्चे? अब फोर सेक्टर इकोनॉमी मॉडल है जिसको मैं नेक्स्ट क्लासेस में आपको कवर करवाऊंगा। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है लीकेज और विड्रॉल्स, इसके ऊपर क्वेश्चन आ जाते हैं, इंजेक्शन, विड्रॉल एंड इंजेक्शन, ये कुछ चीजें हैं, इसको हम पढ़ेंगे और ये टॉपिक हमारा circular flow का कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम, आ, मेजर्स ऑफ National income पढ़ेंगे, income method, expenditure method, value addition method, इसके ऊपर बात करेंगे।